हेलो गुड मॉनिंग आज के वीडियो में हम लोग ब्रोडबेंड के बारे में पढ़ेंगे कि ब्रोडबेंड क्या होता है तो ब्रोडबेंड ब्रोड का मतलब क्या होता है ब्रोड का मतलब बहुत बड़ा बहुत ज्यादा बड़ा और बैंड का मतलब होता बैंड्वीर्थ यानि कि जब बहुत ज़्यादा bandwidth कोई internet connection आपको दे वो है broadband broadband high speed data rates के लिए ही बनाए गया था ताकि user को बहुत ज़्यादा fast internet connection मिल सके broadband बिलकुल किसी दूसरे network की तरह ही होता है किसी दूसरे network provider, internet provider की तरह ही होता है जैसा कि हम लोग Airtail, Geo, Idea, Odafon को देखते हैं हो सकता है कि वो service कुछ limited हो या unlimited हो, हो सकता है कि आप 400 रुपे का recharge करवाते हैं तीन महीने तक unlimited use कर सकते हैं यह भी हो सकता है कि आप 100 रुपे का recharge कर वा उसमें आपको 5 GB मिल गया और 5 GB ही आप इस्तमाल कर सकते हैं तो उसका अलग अलग plan होता है वैसे ही broadband का भी अलग अलग plan होता है जो कि decide करता है internet service provider याने कि ISP internet service provider क्या करता है एक base station बनाता है और उस base station के आसपास जिसे भी उस broadband की जौरत होती है वहां तक वह अपने network को पहुंचाता है इसी निये कहते हैं कि जो broadband होता है वह local area network में काम करता है तो कि इसे बहुत ज़्यादा दूर तक ले जाना possible नहीं है base station से और base station से user तक data को याने कि broadband को ले जाने के लिए यहां पर जौरत पर सकती है किसी unguided media की या किसी guided media की तो maximum time wire का इस्तमाल करके base station से user तक internet connection को ले जाया जाता है लेकिन किसी-किसी cases में जहां पर wire नहीं जा सकते वहां पर wireless connection भी establish किया जा सकता है लेकिन यह base station से बहुत ज़्यादा दूर तक नहीं होता यह सुईधा base station के कुछ limited area में ही मिलती है इसी वाज़ा से internet service provider broadband की service provide करने के लिए अलग-अलग जगा पे base station बनाते रहते हैं कि वो उस signal को ले सके और फिर उन्हें distribute कर सके customers में broadband पाफ़ी ज़्यादा fast data rates provide करने के लिए जाने जाती है इसी वाज़ा से बहुत सारी companies बहुत सारे organizations यहां तक यह school colleges भी broadband का इस्तमाल करते हैं ना कि किसी normal network का यह broadband fast होने के साथ साथ काफी सस्ते होते हैं आप जो data अपने mobile phone में डलवाते हैं उससे भी ज़्यादा सस्ते होते हैं इसी वज़ा से इनका इस्तमाल काफी ज़्यादा होता है और इनका जो speed होता है वह ऐसा नहीं होता कि अभी बहुत कम दे रहा है तो कुछ time में बहुत ज़्यादा दे रहा है इनका जो data speed होता है वह fix होता है आप जिस तरह का connection लेते हैं अगर आप connection लेते हैं 100 Mbps तो 100 Mbps के आपको data rate मिलती है अगर आप connection लेते हैं 300 Mbps तो 300 Mbps की data rate आपको मिलेगी यहाँ पे आप data rates की अनुसार अपना plan choose कर सकते हैं और उससे खरीच सकते हैं उसका इस्तमाल कर सक broadband किसी डायलप connection की तरह होता है जैसे डायलप connection इंटरनेट की service प्रॉआइड करता है यूजर को वैसे ही broadband भी क्या करता है यूजर को वह service प्रॉआइड करता है लेकिन इन दोनों में जो सबसे बड़ा अंतर है वह ये कि डायलप connection के लिए हमें जहान number dial करके फिर connection करते हैं कि broadband आप सभी समझ चुके होगे यहां पे एक और टॉपिक अया जो कि है डायलोब करेक्षिन प्रोवाइडर देता है जहां पर हम क्या करते हैं कि नंबर हम प्रोवाइडर करते हैं तब जाके कि हम उससे connect हो पाते हैं एक number मिलता है हमें एक तरह का security की बड़ लेकिन वह security की नहीं होता वह बहुत सारे number आपको provide करेगा जो रहें नहीं कि एक ही number provide करें वह local दो-तीन number हो सकता है international number भी हो सकता है और उस number को connect करने के बाद उस number को dial करने के बाद ही हम इंटरनेट की service को activate कर पाते हैं अपने computer पे इसलिगे उसे बोला जाता है dial up connection और broadband connection यह दोनों बहुत ही similar होता है बस दोनों के थोड़ा सा काम करने का तरीका अलग है और data rates का फर्क है hopefully आपको यह दोनों अच्छे से समझ में आ गया होगा और अगर कोई problem है तो आप मुझे comment कर सकते हैं thank you